नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। कश्मीर से दो बड़ी खबरें आ रही हैं। एक तरफ एनआईए ने बड़ी कार्रवाई की है, पीडीपी के एक वरिष्ठ नेता को गिरफ्तार किया है, आतंकी साजिश रच रहे थे जिसके तहत उनको गिरफ्तार किया गया है। दूसरी बड़ी खबर है, रोशनी एक्ट में बड़ा खुलासा हुआ है, Farooq Abdullah का भी नाम सामने आया है, Mehbooba Mufti का भी नाम सामने आया है। किस तरीके से जो उनके ऑफिस हैं वो भी उन्हीं जमीनों पर बने हुए हैं जिन पर अवैध कब्जा उन्होंने किया है, दफ्तर भी उन्हीं पर बने हुए हैं और मकान भी उन्हीं पर बने हुए हैं। तो बड़ा खुलासा उस मामले में हुआ है। इसी के साथ आपको बता दें कि एनआईए ने बड़ी कार्रवाई करते हुए वरिष्ठ नेता को गिरफ्तार किया है। पीडीपी के युवा इकाई के अध्यक्ष वहीद उर रहमान को गिरफ्तार किया गया है, उन्हें आतंकी साजिश के मामले में गिरफ्तार किया गया है। इसी के साथ आपको बता दें कि किस तरीके से गठजोड़ पीडीपी का आतंकियों के साथ रहा है। जब से धारा तीन सौ सत्तर हटी है, किस तरीके से बयानबाजी लगातार उन लोगों की तरफ से होती आई है, चाहे Farooq Abdullah हो या फिर Mehbooba Mufti हो, जिस तरीके से उन्होंने बयान दिए हैं कश्मीर मामले में, किस तरीके से चाइना का समर्थन लेने की बात उन्होंने कही थी कि चाइना के समर्थन से धारा तीन सौ सत्तर वो बहाल कराएंगे, तो इससे ये साफ नजर आता है कि देश के बड़े से बड़े दुश्मन के साथ मिलने में उन्हें कोई गुरेज नहीं है। अब उनके जो नेता पकड़े गए हैं इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि पीडीपी का जो कनेक्शन है वो आतंकियों के साथ रहा है और ये जग जाहिर है, जब वो चाइना के साथ खड़े हो सकते हैं तो आतंकियों के साथ तो वो सालों से खड़े हैं, ये बात साफ है। लेकिन चुनाव से पहले गिरफ्तारी हुई है, ये बड़ी बात है, क्योंकि डीडीसी चुनाव से पहले एक बड़ा हमला प्लान किया जा रहा था। अभी आपने देखा चार जो आतंकी मारे गए हैं उनका एनकाउंटर हुआ था, उसके बाद ये खुलासा हुआ था कि डीडीसी चुनाव से पहले ही एक बड़ा आतंकी हमला जम्मू कश्मीर में होने वाला था। अब उसके पहले ही वरिष्ठ नेता वहीद उर रहमान को गिरफ्तार कर लिया गया है, क्योंकि वो प्लान के प्लान का हिस्सा थे। इसी के साथ आपको बता दें कि पीडीपी की प्रमुख Mehbooba Mufti ने इस मामले में अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि वहीद उर रहमान को इस वजह से गिरफ्तार किया गया है क्योंकि वो डीडीसी का चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि चुनाव से पहले एक बड़ा हमला करने की साजिश रची जा रही थी और इसी मामले में उन्हें गिरफ्तार किया गया है। सच्चाई ये है कि जम्मू कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर बहाल कराने के लिए ये चाइना से भी हाथ मिला लेते हैं और किस तरीके से देश के सबसे बड़े दुश्मन के साथ ये खड़े हो जाते हैं। तो आतंकियों के साथ जो गठजोड़ हैं वो तो सामने आने ही थे। अब आपको बता दें कि Delhi स्थित एनआईए के मुख्यालय में वहीद उर रहमान से दो बार पूछताछ की गई थी और बताया जा रहा है कि वहीद उर रहमान के संबंध डीएसपी देवेंद्र सिंह और हिजबुल कमांडर नावेद बाबू के साथ थे। और इस मामले में बताया जा रहा है कि वहीद उर रहमान के संबंध डीएसपी देवेंद्र सिंह और हिजबुल कमांडर नावेद बाबू के साथ थे। आप सभी को पता है कि डीएसपी देवेंद्र सिंह जिनकी गिरफ्तारी हुई थी और किस तरीके से आतंकियों का समर्थन करने के लिए उनको गिरफ्तार किया गया था। उनके घर से छापेमारी में भारी मात्रा में कैश और इसके साथ ही हथियार बरामद हुए थे। साथ ही उनका जो बंगला है उसको लेकर भी सवाल खड़े हुए थे और वो किस तरीके से आतंकियों को जो रक्षा मसले हैं उस पर वो जानकारी मुहैया करा रहे थे। अब इन सबको लेकर जांच हो रही है उस पूरे मामले में और उनकी गिरफ्तारी हो चुकी थी, लेकिन अब ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि पीडीपी के जो नेता हैं उनके संबंध देवेंद्र सिंह और हिजबुल कमांडर नावेद बाबू के साथ थे। आतंकियों के साथ मिलकर एक बड़ी साजिश रची जा रही थी और उसको नाकाम किया गया है। इसके साथ ही उनको गिरफ्तार किया गया है। इसी के साथ आपको दूसरी बड़ी खबर बता रहे हैं कि जिस तरीके से जम्मू कश्मीर में रोशनी एक्ट उजागर हुआ है कि उसमें क्या कुछ हुआ, किस तरीके से अवैध जमीनों पर कब्जा किया, बड़े-बड़े नेताओं के नाम सामने आ रहे हैं, पीडीपी के, एनसी के, इसी के साथ Congress के नेताओं के नाम सामने आ रहे हैं। वहीं पर व्यापारी जो हैं वहां पर उन लोगों के नाम भी इस मामले में शामिल हैं। लेकिन जो तीसरी सूची सामने आई है उसमें पीडीपी के नेताओं के जो नाम शामिल हैं उसमें सुजवा गांव में स्थित पीडीपी का जो कार्यालय है वो भी सरकारी भूमि पर कब्जा करके बनाया गया है। यानी कि जो कार्यालय पीडीपी का है वो भी उसी जमीन पर बनाया गया है जो अवैध तरीके से इन्होंने कब्जा की है। इस सरकारी भूमि पर कब्जा करके उसके बाद ऑफिस बनाया गया है। पीडीपी के पूर्व अध्यक्ष मोहम्मद सईद जब जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री हुआ करते थे तब उनकी पार्टी में पार्टी ने सुजवा में तीन कनाल सरकारी भूमि पर कब्जा कर वहां पार्टी कार्यालय खड़ा कर दिया था। इसी पार्टी के नेता रहे हसीब द्राबू ने भी सरकारी भूमि पर कब्जा किया और अब पीडीपी से ही जुड़े तालिब हुसैन का भी इस सूची में नाम सामने आ रहा है। उन्होंने दो कनाल सरकारी भूमि अपने कब्जे में रखी हुई है। अब Mehbooba Mufti का जो पार्टी कार्यालय है वो भी उसी जमीन पर बना हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से अभी तक इनकी दुकानें चलती आई हैं और ये बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर हटे और जनता के हक में फैसला हो। हमेशा इन्होंने जनता के हक को मार कर खाया है और इसीलिए अब ये बौखलाए हुए हैं। कभी कश्मीर मामले में पाकिस्तान के समर्थन में खड़े होते हैं, कभी आतंकियों के साथ मिल जाते हैं, तो कभी चाइना के साथ खड़े हुए नजर आते हैं, क्योंकि चाइना के दम पर ये तीन सौ सत्तर बहाल कराने की बात करते हैं। अब इसी के साथ एक और बड़ा खुलासा ये हो रहा है कि फारूक और उमर के घर भी सरकारी जमीन पर हैं। इस मामले में भी अब खुलासा हो रहा है कि रोशनी घोटाले की जो पूरी कहानी है, जिस तरीके से गुपकार के नेता उसमें सामने आ रहे हैं, चाहे वो Congress के हों या एनसी के हों या फिर पीडीपी के हों, सभी नेताओं के नाम सामने आए हैं। यहाँ तक कि दफ्तर भी उनके उन्हीं जमीनों पर बने हुए हैं जिन जमीनों पर इन्होंने अवैध कब्जा किया हुआ है, घोटाला किया हुआ है। पच्चीस करोड़ का ये जो घोटाला है जम्मू कश्मीर के इतिहास में सबसे बड़ा घोटाला हुआ है। और ये गुपकर नेता जो ये कहते आए हैं कि वो जम्मू कश्मीर के सबसे बड़े हितकर हैं, जबकि आज तक उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया है। वो नहीं चाहते कि वहाँ विकास के कार्य हों। जब आज BJP वहाँ पर विकास के कार्य कर रही है, केंद्र सरकार लगातार वहाँ पर व्यवस्था बना रही है, तो इन लोगों के पेट में दर्द हो रहा है कि अब उनकी दुकान बंद होने वाली है और सालों से जो वो मलाई खाते आए हैं वो मलाई इनको नहीं मिलने वाली है।
अपने बच्चों को किस तरीके से बाहर पढ़ाते हैं और वहाँ की जनता को किस तरीके से भड़का कर आतंकवादी बनाते हैं, ये साफ नजर आया है पिछले दिनों में किस तरीके से उनको पत्थरबाज बनाया जाता है। और इन सबको जब बंद कर दिया गया तो इससे इनको मिर्ची लग गई, देश के दुश्मनों के साथ ये हाथ मिलाकर खड़े हो गए हैं। अब रोशनी भूमि घोटाले में जो खुलासा हो रहा है वो पूर्व मुख्यमंत्री Farooq Abdullah के दरवाजे तक अब बात आ पहुंची है। ताजा जो खुलासा हुआ है उसमें स्थानीय प्रशासन ने यह दावा किया है कि अब्दुल परिवार का शहर के बाहरी क्षेत्र सुजवा में जो आलीशान बंगला बना हुआ है वो भी सरकारी जमीन पर खड़ा हुआ है। सिर्फ पीडीपी का ही दफ्तर नहीं बल्कि अब्दुल्ला परिवार का जो ये आलीशान बंगला है सरकारी जमीन पर ही वो खड़ा किया गया। इतना ही नहीं, आरोप है कि उस वक्त जमीन रोशनी भूमि घोटाले की आड़ में कब्जाई गई थी, जिसकी रूपरेखा खुद फारूक सरकार ने ही खींची थी। आरोप ये भी लगाया गया है कि फारूक की बहन सुरेश ने भी रोशनी एक्ट के जरिए तीन कनाल और बारह मरने जमीन अपने नाम करवाई थी और उसकी सरकारी कीमत भी आज तक सरकारी खजाने में जमा नहीं कराई गई है, जो करीब एक करोड़ रुपए के आसपास है। एक बड़ा आरोप और भी लगा है और उससे ये साफ हो गया है कि अब्दुल्ला परिवार ने भी अपनी रिहायश के लिए सरकारी जमीन पर कब्जा किया है। अब्दुल्ला परिवार पर इस घोटाले में एक बड़ा आरोप ये भी लग रहा है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस के जम्मू तथा श्रीनगर स्थित कार्यालय के मालिकाना हक भी रोशनी एक्ट के आड़ में ही फारूक के पास है। यानी कि जो कार्यालय है, जो आलीशान बंगला है, वो सब उसी जमीन पर है जिस जमीन का घोटाला इन्होंने रोशनी एक्ट के तहत किया हुआ है। यानी कि अब जब हाईकोर्ट ने इसमें आदेश दे दिया है कि जो भी इन लोगों के जो ज़मीन जो इन्होंने कब्जा की हुई है, जो इनके बंगले हैं या फिर जो इनके दफ्तर हैं, उन सबको खाली करा के और ज़मीन सरकार को वापस होनी चाहिए। तो अब इनके जो बड़े-बड़े बंगले हैं आलीशान, जो इनके दफ्तर हैं, अब वो सब टूटने वाले हैं और वो जो ज़मीन है वो सरकार की है, सरकार के पास वो वापस आएगी। जनता की जो ज़मीन है, जिस तरीके से इन्होंने हक मारे हैं और अभी तक उन सब पर रोशनी एक्ट के तहत जो गरीबों में जो ज़मीन जानी थी उस पर ये खुद ही कब्जा करके बैठ गए। तो आप सोच सकते हैं कि गरीबों की बात करने वाले, निचले तबके की बात करने वाले ये कांग्रेसी और ये जो पीडीपी और एनसी के नेता हैं, किस तरीके के दोयम दर्जे के नेता निकले, किस तरीके से ये बड़े-बड़े भ्रष्टाचार करके और बड़े-बड़े जो ज़मीनें हैं वो डकार जाते हैं। अब चीज़ें सामने आ रही हैं। priyanka vadra के पति रॉबर्ट वाड्रा ने इतना बड़ा घोटाला किया जमीन का, किस तरीके से Congress के हर जगह घोटाले सामने आ रहे हैं, चाहे वो Maharashtra हो या फिर जम्मू कश्मीर, हर जगह इनके घोटाले सामने हैं। और अब जनता देख रही है कि Congress जहां पर है घोटाला वहां पर है। और Congress के साथ ही ये जो बड़े-बड़े नेता जो बड़ी-बड़ी बातें करते हैं मंचों पर आकर, जिस तरीके से कश्मीर की बातें, भारत की बातें, और उसके बाद सच्चाई इनकी क्या है वो भी सामने आ रही है। तो ऐसे जो अपने आप को सेकुलर कहते हैं और तमाम तरीके की चीज़ें कह के जब सोशल मीडिया पर प्रधानमंत्री Narendra Modi से सवाल पूछते हैं, वो लोग आज इस मामले में दही जमा कर बैठे हुए हैं और ना ही Congress, पीडीपी और एनसी से सवाल पूछ रहे हैं। अभी जो गिरफ्तारी हुई है वरिष्ठ नेता की, जो आतंकियों के साथ जिनके गठजोड़ थे, उस मामले में सब लोग टेप मार के मुंह पर बैठ गए हुए हैं। बड़े-बड़े जो अवार्ड वापसी गैंग हैं, उन लोगों को ये चीज़ें नहीं दिखाई दे रही हैं कि किस तरीके से आतंकी हमले प्लान किए जा रहे हैं और बड़े-बड़े आतंकी हमलों में साजिश में जो शामिल हैं वो वही नेता हैं जो अब देश की बातें करने वाले हैं, जो कश्मीर की बातें करने वाले हैं, जो गरीबों की बातें करते हैं, वो लोग ही शामिल हैं। तो उन लोगों से सवाल क्यों नहीं पूछा जाता? क्योंकि विचारधारा इन लोगों की एक है और इसीलिए इस मामले में ये सवाल नहीं पूछ रहे हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि एक जो ये बड़ा रोशनी एक्ट के तहत एक खुलासा हुआ है, इसमें पहले ही सामने आ चुका है कि इसमें Congress के भी नेता शामिल हैं, इसमें Farooq Abdullah, Mehbooba Mufti, इन सबके पार्टी के जो नेता हैं वो तो शामिल हैं, इसके साथ इनके दफ्तर और इनके जो आलीशान बंगले हैं वो सब भी इसी में शामिल हैं। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके का बड़ा घोटाला इन्होंने किया है और क्यों इनके पेट में दर्द हो रहा था, क्यों इस तरीके की बयानबाजी की जा रही थी कि जब यहाँ पर केंद्र सरकार आएगी और जब वो चीज़ों को देखेगी तो खुलासे होंगे और उसके बाद इनके पैरों तले जमीन खिसकने वाली है, इनके दफ्तर की जमीन हो या आलीशान बंगले की जमीन हो, अब इनके हाथ से जाने वाली है और इसीलिए ये बौखलाहट थी। तो इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। इसी के साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।